हेलो दोस्तों, मैं नागेंद्र राजपूत आपका स्वागत करता हूँ वर्ल्ड computer क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे रैंक फॉर्मूले के बारे में। रैंक फॉर्मूला क्या काम करता है? जैसे हमारे पास डेटा दिया हुआ है, इसमें नेम लिखे हुए हैं और कुछ मार्क नंबर लिखे हुए हैं। मुझे ये चेक करके देखना है कि कौन से बच्चे का जो रैंक है वो कौन सा कितना आया हुआ है मार्क के अकॉर्डिंग। तो descending order में और ascending order में दोनों में चेक करके देखेंगे। आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इक्वल के साथ आपको जो रैंक फार्मूला का यूज़ करेंगे। ये रैंक आ रहा है लिखे, यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया। ये नंबर पूछ रहा है, यानी कौन से नंबर आपको फिल करना है। तो पहले सेल का रेफरेंस आपको डाल लेना है, कॉमा लगा देना होगा। और उसके बाद आपको क्या करना पड़ा, रेफरेंस देना आपको, यहाँ से लेकर पूरा रेंज आप दे देंगे। यानी ये हमारा छोटा डेटा है और ज़्यादा बड़ा डेटा होता है पूरा कॉलम को सेलेक्ट कर लेना होगा। और इस दोनों सेल्स को, यानी ये वाले रेफरेंस जो मैंने रेड वाले रेफरेंस आ रहे हैं ई नाइन और ई नाइनटीन वाले, इनको मैं फ्रीज कर देता हूँ एफ फोर दबाकर और कॉमा लगा दूंगा। और कॉमा लगाने के बाद आपको descending order में देखना चाहते हैं तो ज़ीरो लगा देना है, और ascending order में देखना आप चाहते हो तो वन प्रे, वन प्रेस कर देना है। तो मुझे ये कॉलम मेरा ascending order का है तो मुझे वन टाइप कर देना होगा और ब्रैकेट को क्लोज कर देना है। और जैसे ही आप एंटर करेंगे तो इस सेल की आपकी रैंक निकल के आ गया अजय का। तो मैं पकड़ के इसको ड्रैग कर देता हूँ और ये देखिए सभी का रैंक आपका निकल के आ चुका है। और इस तरीके से ascending order, असेंडिंग का मतलब होता है सबसे छोटी संख्या है वो सबसे बना रहा है, दूसरे नंबर वाली का दूसरा आ रहा होगा। तो इस तरीके से अब ये सबसे बड़ी वैल्यू है तो उसका 11 रैंक आ रहा है। तो इस तरीके से आप ascending order में चेक कर सकते हैं। और descending order हम चेक करेंगे तो मुझे यहाँ फार्मूला लगाना है, रैंक फार्मूला ही लगाना पड़ेगा। और रैंक फार्मूले में आपको क्या करना है, नंबर देना है इसी नंबर को और कॉमा लगा देना है। और रेफरेंस पूछ रहा है, रेफरेंस क्या हमारा यहाँ से लेकर यहाँ तक का रेंज ले लेना है और एफ फोर से इस कॉलम को यानी इन सेल्स को फ्रीज कर देना है और कॉमा लगा देना है। और कॉमा लगाने के बाद हमको descending order देना है और जीरो लिख देना है। और जीरो लिखने के बाद आपको ब्रैकेट क्लोज कर देना होगा और इंटर कर देना है। और आप जैसे इंटर करेंगे तो उसकी रैंक निकल के आ गई और पकड़ के इसको ड्रैग कर देना है। तो इस तरीके से आप इसको रैंक आप निकाल सकते हैं। देखो ये पहले फर्स्ट नंबर लास्ट नंबर पर था तो ये फर्स्ट नंबर पर हो चुका है। तो इस तरीके से आप रैंक आप निकाल सकते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू।